सभी को मेरा नुश्टार हायर मत्मेटिक्स की स्वंखला में आप सब का स्वागत है इसके पहले के वीडियो में हमने बात की थी ग्रूप की ग्रूप कंप्टीट हो चुका था आज हम बात को ले जा रहे हैं सब ग्रूप की नाम से लग रहा है सब ग्रूप का मतलब ग्रूप का बेटा जो ग्रूप की सभी प्रूपर्टीज को रखता हो लेकिन ग्रूप से छोटा ठीक है यानि कि एक ग्रूप का एक ऐसा सबसेट जो ग्रूप की सभी प्रूपर्टी को फॉलो करें हमने बताया था ग्रूप की चार प्रूपर्टीज थी तो तीन है चार Closure Property, Associative Property, Existence of Identity and Existence of Inverse एक Abilion Group भी था जिसमें Communtative लाग भी Follow करता है तो उसको हम कहते थे Abilion Property है Abilion Group है, sorry तो अगर हम उसे कहा जाए कि ग्रूप की Definition क्या है तो आप कहेंगे कि किसी भी Group G का एक ऐसा Subject जो Group की सभी Properties को Follow करता हूँ That is a Subject अगर Definition कुछा जाए तो आप लिखेंगे A Non-Impty वे रेटिंग दारा घंदी है A Non-Impty Subset Subset H Of A Group G A Group G को लिखे दीजे G Binary उसे फैदा यह हो जाएगा कि हम यह बता देंगे कि वही हम जिस Operation के बारे बात करने है That Operation is Binary जो Mathematical Operation Numbers की वीच लगेगा Binary है तो Non-Impty Subset H Of A Group G Is Card Subgroup Is Card Subgroup If It Follows All the Properties of Group All the Properties of A Group Under the Operation Binary Under the Operation Binary इसके पहले कि आप Subgroup पढ़े आप Group को जरूब पढ़े आपके Subscription में Sorry, क्या रोल आँ आपके Description में हम उसको दे भी देंगे और पढ़ भी लिया होगा आपने जिसा ग्रूप कोई भी अगर सर्च करेगा तो Ultimately वह ग्रूप तो पढ़के आया होगा और जो Element होगे वह इस Group के अंदर से निकाले जाएंगे इसको हम Subgroup पहेंगे ठीक है अज़र दो प्रकार के Subgroup होते है जैसे मालिया एक होता है Improper Improper या इसको एक Tribal होता है एक Non-Tribal होता है इसको Improper या Tribal Group कहते है Tribal Group जैसे याद करने का कोई मतलब यह समझेगा जहां पर वर्ड ट्राइबल आए उसको उल्टा समझे कि आपको ट्राइड नहीं करना है वह Subgroup होगा मतलब आपको ट्राइड मतलब आपको प्रूफ नहीं करना है वह Subgroup होगा ही मतलब अगर मैं कहूं Set E identity element का सिप और आप जानते है identity element हर property को follow करता है and G itself G itself खुद में G जब खुद में G कहा रहा हूं मतलब G के सभी element आपने ले रखे है और जब G के सभी element ले रखे है इसका मतलब वह सभी properties को follow कर रहा है ठीक है Is Card यह Is ने नहीं दो है Our Card Improper और ट्राइबर ओर बिल्र, मतब आपको यहां पर प्रोपर्टी फॉलो नहीं कराया है, क्योंकि हम जानते हैं अगर e आपने लिया, तो e बांड़ी की होता है, यह इनि कुरुदर क्रोपर्टी फॉलो कर रहा है, बाइनरी करो या इवाइनरी एवाइनरी करो एसोचिव प्रापर्टी फालू करेगा यह सब फालू ही करेगा इसमें आपको प्रूफ करने की ज़रूरत नहीं है यह ट्रापर होता है ठीक है और अगर मालिया आपको कोई और सपस्ट ले मतलक्त जी से कुछ निकाले और आप देखें कि वो element उस property को यह जो group की property है उन्हें फालू कर रहा है तो उसे चेक नपनेगा ना उन्हें non-trivial या proper sub group कहते हैं, improper या trivial sub group ना कहें, sub group तो अगला होता है proper और non-trivial, non-trivial sub तो याद कराने के लिए बोलना है, तो non-trivial का बतल यह होता है कि any subset h of g which is following this property जो follow कर रहे हैं, उन्हें non-trivial कहते हैं, आपको चेक करना पढ़े हैं कि वो follow कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, तो यह तो आप भी subgroup की अब कुछ theorem है, उनके बारे में बात करें जा रहे हैं, एक एक करके बहुत ध्यान समझेगा, टफ नहीं है, हाँ, group आपको पहले से आना चाहिए, और आना चाहिए मतलब उसके लिए आपको पहले हमारे पहले वाले वीडियो में जाना चाहिए, और जाना चाहिए बात उसक इसी और की काम की भी चीज है, तो शेर भी कर दीजिएगा, और ना लगी, तो फिर इसकी परीद होगे अपने आप, ठीके, एक थेोरम आती है, जना ध्यान से समझेगा, शिरम बता दें कि जो ग्रुप की थेोरम सोती हो, टफ तो नहीं होती, अगर इसी भी नहीं हो, थोड identity of a subgroup is the same as that of group, is the same as that of group, जो सब्गृप का आइडेंटिटी एलिमेंट होता है ग्रूप पढ़ लिजेगा तो ग्रूप पढ़ों के तभी यह समयाएगा ग्रूप नहीं पढ़ा तो मतलब क्या-क्या लाइफ जिंगा डला ये नहीं किया तो लाइफ जिंगा डला क्या होगा ये कह रहा है कि अगर एक सब्ग्रूप की जो आइडेंटी होती हो वही होती है जो ग्रूप की आइडेंटी होती है कैसे प्रूप की आजए है तो कि हम क्या करेंगे कि भही सब्ग्रूप का मतलब होता है ग्रूप बड़ा सब्सेट है वो चार प्रपरटीज को फालू कर रहा है उसमें सिक सबसेट निकाला और मैंने का सब्पोस करिएगा सब्ग्रूप की आइडिन्टी कुछ हो रहा है यह मालत है ठीक है जिसको प्रूफ करने का तरीका देखिए क्या होता है जरा ध्यान से सुझिए हमने कहा कि वही एक्स जो अब आपको बताना है कि जो आइडिन्टी एलिवेंट एच का है वही जी का है तो आप उसके लिए पहले दोनों को अलग-अलग मालते हैं हमने माल लिया कि लेट इवी दा आइडिन्टी आइडिन्टी आफ एच हमने कहा है एच की आइडिन्टी ए है और जी की आइडिन्टी एडिन्टी अलग-अलग आइडिन्टी ठीक है अब आप क्या करेंगे एक एलिमेंट एच में लेते हैं अब आप जानते हैं कि किसी भी एलिमेंट के साथ अगर आइडिन्टी एलिमेंट आउपरेट होता है तो वैलू चेंज नहीं होती है याद करिए एक एडिन्टी आइडिन्टी आइठी कि अगर किसी भी नंबर के साथ एडिन्टी प्लस की जाएगी तो नंबर वही रहेग याद करिए multiplicative identity कि किसी भी number के साथ अगर multiplicative identity operate होगी तो value वही रहेगी तो इसका मतलब identity element जब किसी element के साथ operate करता है and e belongs to h यानि e h को बिलाग करता है तो इसका मतलब यह हुआ अगर a into e binary e कर दें तो value a ही आई सही में एरा हूँ क्योंकि e जो है x का identity element है अच्छा a आप कहा सा निकाल के लाए हूँ a आपने कहा h का element है और actually a h क्या है h g का subset है तो इसका मतलब यह हुआ कि यह a g को भी बिलाग करेगा as a belongs to g and e dash also belongs to g क्योंकि आप पहले कह रहे हूँ e dash g का identity element है so अगर मैं a के साथ e dash का operate करूँ तब भी value a ही आई क्योंकि इसका identity element है तो अगर इन दोनों को देखे हैं तो दोनों के right hand side same है तो by question 1 and 2 अगर दोनों इक कुशन को आप देखे तो आप क्या देख रहे हैं कि भाई दोनों इक्वाल है क्योंकि दोनों ही आपको result same दे रहे हैं तो आप कहेंगे a binary e is equal to a binary e dash यह आप कहेंगे अब चुकि left cancellation law से a cancel हो जाएगा तो यह आएगा e is equal to e dash by left cancellation law हमने यहां क्या लगा दिया left cancellation law रहेटी फुरा अगंदी है कि भी मैं अच्छा लिखने की कोशिश कर ला हूँ क्या show हो गया कि भया जो दो identity आप मान रहे थे ना वो दो नहीं है दोनों same है अगर e h की identity है तो e h g की भी identity है तोनों अलागों नहीं है ठीक है दोनों की बस facial लगा लिया है वही वाला मूँ है तो यह कर लिजेगा कि बाद next theorem की हम बात करते है और इसी में हम इसको edit करके theorem आइस केपल लिखें तो रैटी गंदी है उस गंदी में हम और लिखेंगे the inverse of subgroup is as that of the group the inverse inverse of a subgroup is the same as that of the group किसी subgroup का inverse वही होगा जो group का inverse होता है मतलब अगर मैं मानूं कि कोई element A है H में और उसका inverse मान लेते हैं B है तो वो ही inverse G में भी होगा ठीक है अब इसका proof करने जा रहा है ज़रा सबहने की कोशित कर ये इसके पहले किसको proof करें हमने बताया की property of group की theorems का video बड़े हुए है उन्हें प्लीज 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 देख लीजेगा तभी यहां पहुंचिएगा अगर मैं सब्में नहीं आएगा ठीक है वैसे आ जाएगा थोड़ा सा इसमें इस्प्रेम भी करेंगे देखे जान से अभी तो हमने इसके पहले proof कि E is the identity of H as well as G तो हमने मारा भाइस इसमान लेते हैं let H be the subgroup of G binding जिसका एक subgroup है यहीं कि इसी का subject है and E be the identity element be the identity element element of H as well as G क्योंकि आप जानते हैं कि जो identity element होता है वो दोनों का सेम होता अभी आपने थोड़ा प्रूफ के इसके पहले अब आपको प्रूफ ही करना है कि वहीं है inverse जो है जो H का होगा वहीं G का होगा तो आप यहाँ पर inverse अलग-अलग मान दीजिए ठीक है हमने मानना letter A belongs to H and B is the यह B हमने मान दिया is the inverse in H यह inverse of H and C be the inverse of G हमने दो के अलग-अलग inverse मान दीए अज़र चलते हैं inverse में आपको बताया गया है कि यह 2 में कौन सा नंबर प्लस कर दिया जाए कि आपको additive identity मिल जाए तो आप तहेंगे minus 2 प्लस कर दो तो minus 2 is the inverse of 2 and 2 is the inverse of minus 2 क्योंकि आपने पढ़ा है कि inverse of the inverse of element is the element itself उसी प्रकार से कर 2 में किस नंबर का multiply कर दिया जाए कि आपको multiplicative identity मिल जाए तो आपको यह 1 upon 2 को multiply कर दो उसी प्रकार से अगर किसी element में उसके inverse से आप operate करते हैं मैं multiply नहीं कुरूँगा क्योंकि यह dependent करता है कि आपका binary operation क्या है उसमें binary operation करते हैं तो आपको क्या मिल जाता है identity element ठीक है आप देखे जाए अगर मैं A का binary operation B से कर दूँ तो आप क्या कहींगे अच्छा पहनी बात दूसरी बात A आप ने कहा है है और H कहां से लिया गया है G से H सबसेट है ना तो आपने G से निकाना है तो जब आपने H G से निकाना है तो भया यह A G को भी बिलांग करेगा A बिलांग्स तो G और C is the inverse of G जो G का inverse आपने माना है वो आपने C माना है तो इसका बतलब क्या हुआ तो अगर A आपरेट करेगा C से तब भी आपको E देगा क्योंकि आइडेंटी भी दोनों की सेम ही है अब फिर दुवारा दोनों की questions को ध्यान से देखिए दोनों के right hand side सेम है तो left hand side भी सेम होंगे तो by question 1 and 2 दोनों की questions से आपने क्या देखा इसको मैं रख पर रहा हूं दोनों के left hand side भी सेम हो जाएंगे यानि A binary B is equal to A binary C दोनों की A cancel हो जाएंगे B is equal to C हमने क्या यहां लगा जाया है by left cancellation law left cancellation law तो इसका मतलब जो हम दो inverse मान रहे थे न दो दो नहीं थे दोनों एक ही थे दो शरीर एक जान थे दोनों तो इस रूफ हो गया तो इस इस थेवर्म नेक्स थेवर्म देखिए लिखा non-empty subset H of a group G तो इस रहा है थेवर्म नुबर 3 a non-empty subset H of G a non-empty subset H of G is a subgroup is a subgroup if इस पर ज्यान दीजी I developed इसका मतलब होता है if and only if इसको कहा जाता है if and only if का मतलब होता है कि ये ठेवरम दोनों तरव से प्रूफ की जाएगी पहला क्या दिया गया है पहला ये कह रहे हैं कि a b a b belongs to h implies a b belongs to h मैं into नहीं बोल रहा हूँ ये binary operation है बाइचान से हम multiply type का बनाए जा रहा है पर multiply है रही और second बात ही कह रहे है कि अगर a belongs to h implies a inverse belongs to h पहले इसका मतलब समझेगा मतलब ये है कि अगर जो h है वो subgroup है कसी group का ये दो conditions फालो होनी चाहिए और अगर ये दो conditions फालो हो रही है तो वो subgroup होगा तो चीज़ आपको proof करनी है यानि एक कहा था कंडिशन इस नेसेसरी और दूसरा है कंडिशन इस सफिसरी तो प्रूप में सबसे पहला हम फर्स इस्टिप मान के चलेंगे कि कंडिशन इस नेसेसरी कंडिशन इसेसरी का मतलब मैं ये मान के चल रहा हूँ कि H is a subgroup ये मान के मैं चल रहा हूँ और हम proof करके दिखाएंगे कि ये condition ये फुल्फिल करता है यानि कि यहाँ पर given हम मानेंगे कि H is a subgroup subgroup of group G ये group G का subgroup है और आपको proof करना पड़ेगा to prove कि पहला proof करना पड़ेगा कि A B belongs to H implies A binary B belongs to H A into binary operation है ये plug हो सकता है और second आपको proof करना पड़ेगा A belongs to H implies A inverse और ये A inverse का मतव बन अपारे नहीं है inverse of H का मतव होता है ये depend करता है उसके binary operation पर उसके इंसाथ से inverse decide होता है अब देखो कैसे proof किया जाएगा आप जानते हैं कि यहां H subgroup है और subgroup closer property को follow करता है अगर A भी belong करेगा तो A into B belong to करेगा जो property उसकी होती है और अगर A belong करेगा तो उसका inverse भी belong करेगा ये भी subgroup की property होती है तो आप तो चाहने लिखेंगी कि as H is a subgroup subgroup so first and second condition is obviously puts पहनी और second condition अपने आप hold हो जाएगा लिखना चाहो लिख दो because this is a closer property और this is the inverse existence of inverse तो अपने आप कुल फिल होगी property अब दूसरी property यह है दूसरी तरिके से condition is sufficient यानि आप ये given मान के चाहने और इसे सब गुर प्रूब करतीजे तो देखे second condition कैसे लिखेंगे second part इसका उल्टा है Converse of this theorem चाहे तो Converse of this theorem कहिए या कहिए the condition is sufficient तो इसे जो case 2 लिखेंगे या तो लिख दिए Converse of theorem Converse of theorem या आप लिख दिएगा condition is sufficient condition is sufficient यानि इधर गिवन मान के ये proof करें तो necessary और ये मान के उल्टा proof करें तो sufficient तीच है अब दिखेंगे उसको proof कैसे किया जाएगा तो यहाँ पर given में हूं क्या मानेंगे पहला ये given है कि a b belongs to h implies a binary b belongs to h और second मानेंगे कि a belongs to h implies a inverse belongs to h a का मतलब a नहीं है any element it may be any element और a inverse का मतलब होता है उस operation के हिसाब से inverse element अब देखेंगे सबसे पहले हमें क्या बताना पड़ेगा क्लोजर प्रॉपर्टी फालो करना है यह नहीं करना है प्रूप क्या करना है इसमें to प्रूप करना है कि h is subgroup उस्त् term group का मतलब यह हुआ कि आपको उस्त ग्रूप कि चारो प्रॉपर्टी को फुल फूल करना पड़ेगा यह चारो प्रॉपर्टी फालो कर रहा है यह नहीं कर रहा है सबसे पहले हम प्रूप करने जा रहे है प्रूजर प्रॉपऱ्ेटी Closer property क्या होती है कि अगर दो element h को बिलांग करे तो उनका operation करने पर जो resulting element आए वो भी h को बिलांग करना चाहिए यानि कि अगर a और b बिलांग करे a b belongs to h implies a into b belongs to h यह पहने से given है first condition is given by first condition यह condition मैंने सीखिए करने है इसका मतलब यह closer property को follow करता है so h is closed h is closed यह जो है वो closer property को follow कर रहा है पहली property हो गई ठीक है अब मैं second property देता हूँ इसको रफ पर देता हूँ रफ मतलब आप रफ नहीं करेगी इसके आगे second property second property में हम में क्या करना पड़ेगा कि यह यह associative property follow करा नहीं करा है associativity follow करा नहीं करा है क्या करेंगे इसके लिए हमें तीन element ह में बाने पड़ेंगे हम नहीं कहा connect a,b,c belongs to h तो proof क्या करना पड़ेगा a,b in bracket into c is equal to a,b into c जो होती है लेकिन हम डाइट पर लेक नहीं सकते proof करना पड़ेगा अच्छा आप जानते हैं के h है क्या आप कहेंगे h is subset है g का ठीक है कुछ element h में ले लिए गए है तो as h is the subset of g इसका मतलब यह हुआ कि जो element आपने h में लिए है वो जी में भी होंगे इसका मतलब यह हुआ कि भीया जो तीन element आपने माने है h में वो जी में भी होंगे और g भाई साब क्या है g भाई साब group है associative property follow कर रहा है हमको मार हुए पहले से यह जी group है वो associative property follow करता है इसका अपने element है kis के h के इसका मतलब h में भी यह follow कर रहा है वही तो rule यह follow कर रहा है हाँ पर so it follows associative law associative law in h यह x में भी associative law को follow करता है ठीक है अब हम बात करेंगे existence of identity की कि identity element इसमें है की नहीं है तो third property देखेगा existence of identity इसको रप नहीं कर सकते इसका use करना पड़ेगा तो third property existence of identity यह हम जानते हैं कि जो identity element g का होगा वही identity element h का होगा पहली बात ठीक है और जो inverse g का होगा वो h का होगा दूसी बात ठीक है यह हम जानते हैं यह आप कहेंगे अभी आपको subgroup माने नहीं तो आप g को तो जानते ना group है तो देखे identity proof करने हम जा रहे हैं यह हम जानते हैं कोई element इसको belong करता है तो उसका inverse भी belong करता है यानि कि as a belongs to h implies a inverse belongs to h यह हम जानते हैं by second condition वाइद दूसी जो condition given है वो यह जो कह लिए है कि कोई भी element बिलान करेगा तो उसका inverse भी बिलान करेगा और यह भी जानते हैं यगर दो element बिलान करेगा है तो उनका operation करने के बाद जो resulting element आएगा वो भी h भी होगा यानि कि a belongs to h and a inverse belongs to h implies इनका operation ही belongs to h और आप जानते हैं a, a inverse क्या होता है e होता है यानि e belongs to h यानि कि इसमें identity exist करती है यानि कि does identity element exist identity element exist in h h में identity exist कर रही है यानि कि एक property और यह फालो कर गई next क्या करना है कि भाई inverse exist कर रहा नहीं कर रहा है तो next आता है existence of inverse उसकी वारे में बात कर लेते हैं इस नोट कर लिएगा सम्मली लिएगा नोट में रहेंगे कि inverse exist कर रहा नहीं कर ला है existence of inverse चौथी property देखें inverse exist करेगा उसके लिए उसके लिए उसके कहने जड़ोता नहीं बहले कहना है अगर नमर्ड कर चौब हम कर लिएगा अगर कर लिए नहीं कर लिए खार्ट कर लिएगा और कर लिए यारी कि अगर लिएगा अगर लिए आट first belongs to H by second condition, so inverse also exists, so inverse in H exists, it means it is following all the four properties, so G is a group, so H is a sub group, hence group you have said that you have said that you follow the sub group, so you have said that you have four properties, so this is the theorem, next theorem is the necessary and sufficient condition that a non-empty subset H, non-empty subset H, of a group G is to be a sub group as if A belongs to H and B belongs to H implies A the inverse belongs to H, जरा समंदिक कोशी के लिए, हमने non-empty subset बोला है, हम यह नहीं का हो sub group है, यानि कि element तो G से लिए गए है, लेकिन वो सभी properties को follow करेगा तभी वो sub group होगा, तो सबसे पहले आप क्या करेंगे, कि उसको sub group मान के चलेंगे, और यह condition follow करेंगे, वो हो जाएगी necessary condition, और बाद में इस condition को मानेंगे given है, और sub group करेंगे तो वो sufficient हो जाएगा, तो पहला हम यह लेकिन चल रहे हैं, कि तक tradition is necessary, condition is necessary, उसके लिए हम given क्या मानेंगे, हम given मानेंगे, कि H is a sub group, sub group हैंगे, sub group of G, यह हम given मानेंगे, और proof क्या करेंगे, कि अगर A belongs to H है, and B belongs to H है, implies A B inverse also belongs to H, इसे proof करेंगे जारेंगे, ज़र समझने की कोशिस करो, थोड़ा सा, आप जानते हैं, कि क्योंके sub group है, तो sub group की समी properties को यह follow करेंगे, ठीक है, कैसे proof करेंगे, कि as, H is a sub group, so, अगर A और B H को बिलांग करेगा, तो by closer property, A B also belongs to H, by closer property यह होता है, closer property यह जानते हैं, दूसरी बात यह group है, तो inverse भी exist कर रहा होगा, यह अगर A बिलांग कर रहा है, और B बिलांग कर रहा है, तो B inverse भी बिलांग करेगा, यह अगर B बिलांग करेगा, यह अगर होगा H को, तो B inverse भी एच को बिलांग करेगा, existence of inverse, यह भी हम जानते हैं, अब त्या करेगे अब देखें A belongs to H है और B inverse belongs to H है दो element है यह यह है और B inverse है और हम जानते हैं कर दो element है तो उनकी उनका जो operation है वह भी है को बिलांग करेगा यह नहीं प्लाइज, AB inverse also belongs to it, तो हैंस group the first part, first part subgroup हो गया, ठीक है, यह closer property यहाप पर हमने आप लगा दी, ठीक है, यह आपकी closer property follow गई, it is this condition is necessary, अब आते हैं the condition is sufficient, वो द्वाले भी होगा, यूँकि आपको group की सभी properties को fulfill कराना पड़ी, देखें दाज, यह जहाने हैं, यह subgroup क तो चार प्रपर्टी प्रोजर असोसियेटिव इकसिसस अफ इडिटेटिश इस अफ इजना पड़ेगा, यानि कि हमको गिवन में जो मानना पड़ेगा, कि अगर A और B belongs to H है implies AB inverse H को बिलांग करते आ है और जो हमको proof करना पढ़ेगा जो H is a subgroup of G जो H जो है और G का subgroup है देखे proof करने जा जा रहे हैं सबसे पहरे हम closer property ले रहे हैं closer property क्या कहती है ज़र दो element बिलांग करते हैं तो उसका जो operation है वो ही बिलांग करना चाहिए ठीक है ज़रा देखे द्यान से सौधान देखे a और b मान लेते हैं H को बिलांग करता है अब फ़ड़ा लफड़ा यहां पर है आपके पास ही कहला है बिलांग करता है और आपने माला a b बिलांग स्वेच then नहीं and if b बिलांग स्वेच इंप्लाइज b इनवर्स आल्सो बिलांग स्वेच पहले आप बोल रहा हूँ कि a b इनवर्स्वी इसमें है बैं b इनवर्स आ रहा है अब देखो द्यांग से अगर मैं मालग जुए हमको प्रूफ क्या करना है a into b बिलांग स्वेच ऐसा कुछ आदिया नहीं किया है अब देखो a belongs to h a belongs to h and b इनवर्स बिलांग स्वेच है तो देखे अगर ये दो इलिमेंट बिलांग करते हैं तो this into इसका inverse ये बिलांग करेगा यानि कि a into b inverse का inverse b h को बिलांग करेगा by given condition condition क्या करेए कि अगर b है तो इसका inverse भी मल्टिप्लाई कर सकते हो यानि b inverse है तो b inverse का inverse भी मल्टिप्लाई कर सकते हो तो आप चानते है किसी b inverse का अगर inverse कर देते हैं वही element आए दाता है, यानिकि यह क्या proof हो क्या आगया, AB belongs to it, so, Closer property holds, Closer property holds, writing अंदी है, देख लिए, यानिकि Closer property को यह follow कर गया, ठीक, अब बात करते हैं, associative property, next property is associativity, देखें, property no.2, associativity, कैसे associativity proof करेंगें, देखें, वही जो पिछली धरों में था, हम आ लेंगे, let ABC belongs to H, ABC से H को बिलांग कर रहे हैं, और as X is the subset of G, H G से लिया गया है, so, ABC G को भी बिलांग करेंगे, और G क्या है, G सब ग्रुप है, तो as V is group, G is a group, so, group associativity property को follow करता है, so, अब यह property group की है, ठीक है लेंगे, यह element तो अच्का ही है, holds in G, in H, holds in HR, यह हमें भी hold कर रही है, तो यह आपकी associative property होगी है, अब क्या करना है, existence of identity, रभ करते हैं फिर, next existence of identity देखें, यह identity element exist करना ली करना है, तो third property करेंगे, of identity, identity के लिए क्या करना पड़ेगा है, हाँ कही से E ले क्या पड़ेगा, कि E इसको बिलाग करता नहीं करता है, देखें जान से, since, A belongs to H, implies A inverse belongs to H, आपसे कहरा है कि B है तो B inverse H के अदर, यह हम जानते हैं, और अगर A inverse, इसका मतब यह हुआ कि A inverse AB H को बिलाग करेगा, आपसे कहा गया है, कि इसका operation भी बिलाग करेगा, यानि E भी यहांपर बिलाग करेगा H को, इसका मतब क्या होगता है, तो identity exist, identity exist कर रही है, तो यह हो गया existence of identity, अब आपको क्या करना पड़ेगा, existence of inverse करना पड़ेगा, inverse वारे बात कर लेते हैं, चौथी property, existence of inverse देखिए, existence of inverse कि पहले आपसे कह रहा है, कि B है तो B inverse है, यह बोला, आपसे पहले बोला, वह B inverse है तो यहां operation में आया है, तो आप लिखेंगे, अगर E belong कर रहा है, तो आप लिखेंगे, अगर E belong कर रहा है महले हैं, अगर E H को बिलान कर रहा है, और A H को बिलान कर रहा है, तो आप जालते हैं यह element और इसका inverse, यह E into A inverse V H को बिलान करेगा, और किसी भी element के साथ, अगर identity operate होता है, तो A inverse V H को बिलान करेगा, तो inverse also exist, inverse also exist in H, तो H is सब्डू, H is, राइट प्रागंडी है, इसको मैंस कर रहा हैंगा, तो this is the theorem, अब इसके बाद हम बात करेंगे कि, सब्रुप्ट्वी, union, और intersection कैसे कर जाते हैं, कैसे पुटी theorem फॉल्व परती हो के, पली जीगा, तब तक के लिए, नमस्ता.